Hello very good morning students ऐसे ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Hello student welcome to our YouTube channel ARMAN CLASSES. ये एक टॉपिक है molecular मास क्या होता है, ठीक है। बेसिकली ये टॉपिक जो है वो नाइन्थ क्लास का है, लेकिन इस बार जो बिहार में BPSC टीचर का जो वैकेंसी निकला है उसके लिए भी ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और जब जब आप केमिस्ट्री पढ़ोगे उसमें केमिकल रिएक्शन होगा, वहाँ भी इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो खैर molecular मास क्या होता है, किसी सब्सटेंस का molecular मास उसके सभी कॉन्स्टिट्यूएंट्स एटम्स के मास का सम होता है, ठीक है। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे यह है H N O three nitric acid, ठीक है। तो अगर हमें इसका molecular मास निकालना है तो इसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास पता होना चाहिए जो कि वन यू होता है, और नाइट्रोजन का <clears throat> कितना होता है, फोर्टीन यू होता है, और आपको ऑक्सीजन का होता है सिक्सटीन यू, ठीक है। तो therefore molecular mass of H N O three जो होगा वो हो जाएगा, देखो हाइड्रोजन कितना है, एक है, तो कितना होगा वन, प्लस नाइट्रोजन कितना है जी वन, तो ये हो जाएगा फोर्टीन, प्लस ऑक्सीजन है थ्री एटम, तो सिक्सटीन टू हो जाएगा थ्री, ठीक है। अब तीनों का ऐड कर दो, ये हो जाएगा fif one plus fourteen plus forty eight, total add करोगे तो ये हो जाएगा सिक्सटी थ्री यू, ठीक है। तो इस तरह से आ, ये हमने निकाल लिया molecular mass of H N O three, ठीक है ना, नाइट्रिक एसिड का। एक्चुअली में ये जो डेफिनेशन है ये उन स्टूडेंट के लिए है जिनको आ, ना तो सही से इंग्लिश लिख पाते हैं डेफिनेशन, ना सही से हिंदी में लिख पाते हैं, ठीक है। ये उन बच्चों के लिए है, तो आप लोग इसको नोट डाउन कर लेना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी।